हरे कृष्णा, राधे राधे। तो चलिए आज हम सब जानते हैं फागुन माह की पूर्णिमा। वैसे तो हर महीने ही पूर्णिमा आती है, लेकिन जो फागुन माह की पूर्णिमा है इसको बेहद शुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन का उपवास रखने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है, साथ ही जीवन उन्नति की ओर बढ़ता है। इस साल फागुन पूर्णिमा 25 मार्च 2024 को मनाई जाएगी। तो प्लीज़ भक्तों, जो मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। तो चलिए जानते हैं फागुन पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त। फागुन पूर्णिमा 24 मार्च 2024 दिन रविवार प्रातः नौ बजकर चौवन मिनट पर शुरू होगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन 25 मार्च 2024 दिन सोमवार दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर रहेगा। तो इसका कारण ये है कि जो व्रत रखा जाएगा पूर्णमासी का, वो 25 मार्च को ही रखा जाएगा। आप लोग फागुन पूर्णिमा पर ये करें उपाय। फागुन पूर्णिमा के दिन प्रदोष काल में माता लक्ष्मी की पूजा भाव के साथ करें पूजा। समाप्त करने के बाद माता लक्ष्मी को सफ़ेद चीज़ें जैसे बताशे, मखाने की खीर, मावे की मिठाई का भोग लगाएं। इसके अलावा गरीबों को भोजन खिलाएं। जो भक्ति भाव से साथ ऐसा करते हैं उनके घर में धन ऐश्वर्य में वृद्धि होती है और धन धन की समृद्धि की कभी भी कमी नहीं होती। पूर्णिमा के दिन पितरों का तर्पण करना भी बेहद शुभ माना जाता है, क्योंकि इसी दिन होलिका दहन किया जाता है। इस दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा होती है और सत्यनारायण भगवान की आरती सहित कथा पढ़ी जाती है। दूसरों को सुनाने से और खुद पढ़ने से, सुनने से बहुत बहुत मनोकामनाएं पूरी होती हैं। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन देवी लक्ष्मी का प्राकट्य भी हुआ था। फागुन माह में ही चंद्रमा का जन्म हुआ था और पूर्णिमा पर चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण रहता है। ऐसे में फागुन पूर्णिमा पर चांद की पूजा से मानसिक कष्ट दूर होते हैं। कहते हैं कि फागुन पूर्णिमा का उपवास रखने से व्यक्ति को हर तरह के कष्टों से छुटकारा मिल जाता है। फागुन माह की पूर्णिमा को लक्ष्मी जयंती के नाम से भी जाना जाता है। माता लक्ष्मी धन समृद्धि की देवी है। इस दिन इसकी पूजा से धन दौलत पाने की मनोकामना पूरी होती है। इस दिन व्रत रखकर दान आदि करने से सौभाग्य की प्राप्ति के साथ अच्छे स्वास्थ्य का भी वरदान मिलता है। इस दिन भगवान विष्णु के अलावा शंकर भगवान की भी पूजा की जाती है। वहीं शाम को चंद्रमा की पूजा करने का विधान भी है। फागुन पूर्णिमा पर राजा हिरण्यकश्यप ने अपने पुत्र प्रहलाद को होलिका में जलाने का प्रयास किया था, इसलिए इस दिन होलिका दहन भी किया जाता है। तो भक्तों, आप भी इस विशेष फागुन माह की पूर्णिमा का व्रत रखकर अपने कष्टों को दूर करें। तो ये मेरी वीडियो यहीं तक थी। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आएगी। तो मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। प्लीज़ सब्सक्राइब मी।